नमस्कार, आप देख रहे हैं अपना उत्तर प्रदेश, आपके साथ मैं हूं पल्लवी रविंद्र सिंह। गृहमंत्री अमित शाह ने उत्तर प्रदेश के सहारनपुर के गांव पुवारका में मां शाकुंभरी विश्वविद्यालय का शिलान्यास कर दिया है। कार्यक्रम में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान भी मौजूद रहे। और आपको बताते चले, इस दौरान उन्होंने कहा है कि पहले दिल्ली से सहारनपुर आने में आठ घंटे लगते थे, अब मात्र तीन घंटे लगते हैं। अच्छी सड़कों के कारण दूरियां अब घट चुकी हैं, सिर्फ रोड की दूरियां नहीं घटी हैं, पीएम मोदी के कारण दिल की दूरियां भी अब कम हो रही हैं। अमित शाह ने आगे अपनी बात को बढ़ाते हुए कहा कि अभी मैं टीवी पर अखिलेश यादव का भाषण सुन रहा था, मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि किस चश्मे से देखते हो भाई, आपके पांच साल और योगी जी के पांच साल की तुलना में मैं लेकर आया हूं। उन्होंने कहा कि पहले उत्तर प्रदेश में चीनी मिलों को बंद करके अपने चट्टबट्टों को बेचने का बड़ा षड्यंत्र चलता था। अब चाहे पश्चिमी यूपी हो या फिर पूर्वी यूपी, कहीं पर भी एक भी चीनी मिल भाजपा की योगी सरकार बनने के बाद बेची नहीं गई है, बंद नहीं की गई। गृहमंत्री ने कहा कि आज मेरे लिए बहुत ही सौभाग्य और आनंद की बात है कि इस पवित्र और ऐतिहासिक भूमि पर मां शाकुंभरी देवी के नाम पर एक यूनिवर्सिटी के शिलान्यास के लिए योगी जी ने मुझे आमंत्रित किया। अमित शाह ने कहा है कि मैं आज योगी आदित्यनाथ को बधाई देना चाहता हूं कि पूरे पश्चिमी उत्तर प्रदेश में गुंडा, माफिया और जिस प्रकार के तत्वों का शासन था उससे पश्चिमी उत्तर प्रदेश को मुक्त कराकर यहाँ का सम्मान लौटाने का उन्होंने काम किया। 2017 में सहारनपुर में मैं आया था, तब यहाँ के लोग कहते थे कि हम तो परिवर्तन कर देंगे, मगर परिवर्तन के साथ हमारा जो पलायन हो रहा है वो क्या कम होगा। मैंने उनको कहा था कि आप एक बार भाजपा की सरकार बना लीजिए, आपको पलायन करने से वाले यूपी से पलायन कर जाएंगे। तो दूसरी तरफ सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने उत्तर प्रदेश के ललितपुर में कहा कि आज किसान के सामने संकट है, किसान के खेत में पानी नहीं, दो फसल नहीं पैदा कर पा रहा किसान। समाजवादी पार्टी की सरकार बनेगी तो हम इंतजाम करेंगे कि कैसे किसान खेतों में दो फसलें पैदा करें। खाद के लिए भी किसानों को लाइन में नहीं लगना पड़ेगा। अखिलेश यादव ने कहा है कि आज मौसम अचानक बदल गया है, मौसम कैसा भी हो लेकिन जन समर्थन जो दिख रहा है उससे पता चल रहा है कि लखनऊ के लोगों का मौसम खराब हो रहा है। लोगों ने बहुत जुमले सुने, अब उन लोगों का कुछ नहीं चलेगा। उन्होंने कहा कि सबसे ज्यादा गरीब लोग बुंदेलखंड में है, सबसे ज्यादा महोबा और ललितपुर में है। समाजवादी पार्टी सरकार ने यह पैकेट बांटे थे, लोगों के पास खाने को नहीं था, भूख से निजात दिलाने का काम भी सपा करेगी। सपा प्रमुख ने कहा है कि समाजवादी पार्टी के लोगों ने इनको दूध घी वाले पैकेट दिए, सहरिया जात के लोगों ने हमारा स्वागत किया था, आज से ये लोग हमें मिले थे। गरीबों को इतनी तकलीफ कभी नहीं मिली जितनी सरकार में मिली है। पैदल मजदूर लौट रहे थे। लॉकडाउन के दौरान यूपी में सरकार ने बैरिकेडिंग लगा रखी थी, मजदूरों को आने नहीं दिया जा रहा था। उन्होंने आरोप लगाते हुए कहा कि जहां गाय बांधी जाती है वहां मजदूरों को बांधा गया। हम सरकारी गाड़ियों से मजदूरों को भेजने का काम करते हैं। पूर्व सीएम ने बीजेपी पर तंज कसते हुए कहा है कि सत्ता में बैठे लोग परिवारवाद की बात करते हैं, जिनके परिवार नहीं होते वो क्या समझेंगे। जो दूसरे का दुख समझे वो योगी होता है। बुंदेलखंड में हवाई अड्डा बनाने की बात कही गई थी, लेकिन यहाँ हवाई चप्पल भी नहीं है। उन्होंने कहा कि आपकी गाड़ी और मोटरसाइकिल नहीं चल पा रही, पेट्रोल डीजल इतना महंगा हो गया, हमेशा लाइन में लग रहे हैं, खाद लेने के लिए लाइन में लगना पड़ रहा है। अखिलेश यादव ने आगे अपनी बात को बढ़ाते हुए कहा कि नोटबंदी, कोरोना, खास सबके लिए कतार में लगना पड़ा। उन्होंने जनता से अपील करते हुए कहा है कि लाइन में लगकर एक एक वोट इनके खिलाफ डालना और इनको हटाना। सपा सरकार किसानों को दो फसल करने के उपाय बताएगी। भरोसा दे रहे हैं कि खाद के लिए लाइन में किसी भी किसान को नहीं लगने देंगे। तो उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद में रैली को संबोधित करते हुए कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी वाड्रा ने दावा किया कि पिछले पाँच से छह सालों में मुरादाबाद में 2000 करोड़ रुपए का कारोबार घट चुका है। आज तीन लाख कारीगरों की रोजी रोटी खत्म हो चुकी है। भाजपा की नीतियों ने कारोबार और आपके भविष्य को बर्बाद कर दिया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी इस चुनाव को सिर्फ विकास के आधार पर लड़ना चाहती है। हमने प्रतिज्ञा ली है कि हम 20 लाख बेरोजगार दिलवाएंगे, हर जिले में हम उद्योगों के हब लगवाएंगे। यह खोखला वचन नहीं है। कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी ने कहा कि ससुराल वालों, आपसे माफी चाहती हूं कि बहुत दिन बाद यहां आई हूं। आपके शहर ने मेरे परिवार को संरक्षण दिया, उनको खड़ा किया। बंटवारे के बाद मेरे ससुर जी के पिता मुरादाबाद आए, यहीं से कारोबार की शुरुआत की। यहाँ के हुनर, यहाँ के लोगों की मदद से उन्होंने अपने बच्चों का भविष्य बनाया। मुरादाबाद पीतल नगरी के रूप में पूरी दुनिया में जाना जाता है। शादी के वक्त ये एक खुशहाल शहर था। उन्होंने कहा कि व्यापारियों से लेकर मजदूरों की मेहनत के साथ साथ ऐसी सरकार थी जिसने आपकी मदद की। उसमें एक्सपर्ट एक्सपोर्ट काउंसिलिंग बनी और निर्यातकों को हर तरह से मदद दी गई है। मेरे पिता राजीव जी ने हर तरीके से मदद की। उस समय 8000 करोड़ रुपए का निर्यात होता था, आज 2000 का भी हो रहा है। दो लाख लोगों की रोजी रोटी खत्म हो चुकी है। प्रियंका ने तंज कसते हुए कहा कि आपने पीतल नगरी बनाई, इन्होंने अंधेर नगरी बना दी, जिसका चौपट राजा है। टीईटी का पेपर आउट हुआ, ये पहली बार नहीं है, बारह बार पेपर आउट हो चुका है। योगी आदित्यनाथ कहते हैं कि नौकरी योग्य लोग नहीं है। हर तरफ नौजवान बेरोजगारी का शिकार हो रहे हैं, जहां जाइए यही सवाल उठ रहा है। उन्होंने कहा कि मुझे आश्चर्य हुआ, नदी माफिया, बालू माफिया, पढ़ाई का माफिया, आश्चर्य है कि कहीं सांस का माफिया ना हो और सांस के लिए लोगों से हफ्ता ना लिया जा रहा हो। गांधी ने कहा है कि मुझे आपसे बहुत बड़ी शिकायत है कि जब तक आप इस तरह की राजनीति करोगे कोई बदलाव नहीं आएगा। आपकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी है अपने नेताओं को सिखाओ, जवाबदेह बनाओ। कांग्रेस पार्टी सिर्फ और सिर्फ विकास पर लड़ेगी। तो काशी मथुरा वाला ट्वीट करने के बाद आज यूपी डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने कहा है कि ये चुनाव नहीं, आस्था का विषय है। अयोध्या में भव्य राम मंदिर का निर्माण हो रहा है। वाराणसी में काशी विश्वनाथ कॉरिडोर परियोजना पर काम चल रहा है। मथुरा में कृष्ण जन्मभूमि पर एक मंदिर के निर्माण की प्रतीक्षा हो रही है। बीजेपी के लिए ये चुनावी मुद्दे नहीं है। केशव प्रसाद मौर्य अपने ट्वीट पर कायम हैं। उन्होंने कहा है कि मथुरा की तैयारी राजनीतिक मुद्दा नहीं बल्कि आस्था का विषय है। मंदिर निर्माण की तैयारी ही है। काशी विश्वनाथ के भव्य कॉरिडोर को सभी देखेंगे। ध्रुवीकरण के आरोप गलत हैं। बताते चले कि उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने बुधवार को कहा था कि अयोध्या और काशी में भव्य मंदिर निर्माण जारी है और मथुरा में मंदिर निर्माण की तैयारी की जा रही है। मौर्य ने एक ट्वीट में कहा, अयोध्या काशी भव्य मंदिर निर्माण जारी है, मथुरा की तैयारी है। जय श्री राम, जय श्री शंभु, जय श्री राधे कृष्ण। मथुरा भगवान श्री कृष्ण का जन्म स्थान है। उत्तर प्रदेश के आगामी विधानसभा चुनाव के मद्देनजर उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य के इस बयान के राजनीतिक मतलब निकाले अब जा रहे हैं। तो बहुजन समाज पार्टी अध्यक्ष मायावती ने मथुरा में विवादित स्थल पर मंदिर निर्माण की तैयारी संबंधी उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य के ट्वीट को राज्य के आगामी विधानसभा चुनाव में बीजेपी की पराजय की धारणा को पुख्ता करने वाला करार दिया। इसके साथ ही जनता से भाजपा के आखिरी हथकंडे के प्रति आगाह किया। उत्तर प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री ने ट्वीट में कहा है कि यूपी के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य द्वारा विधानसभा चुनाव के नजदीक दिया गया बयान कि अयोध्या व काशी में मंदिर निर्माण जारी, अब मथुरा की तैयारी या भाजपा के हार की आम धारणा को पुख्ता करती है। मायावती ने जनता को भाजपा की कथित सांप्रदायिक राजनीति से सावधान रहने की हिदायत देते हुए कहा, इनके इस आखिरी हथकंडे से अर्थात हिंदू मुस्लिम राजनीति से भी जनता सावधान है। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने बुधवार को ट्वीट किया था, अयोध्या काशी भव्य मंदिर निर्माण जारी है, मथुरा की तैयारी है। जय श्री राम। मथुरा भगवान श्री कृष्ण का जन्म स्थान है। उन्होंने कहा, उत्तर प्रदेश के आगामी विधानसभा चुनाव के मद्देनजर उप मुख्यमंत्री के इस बयान के राजनीतिक निहितार्थ निकाले जा रहे हैं। मथुरा जिला प्रशासन ने भगवान कृष्ण की वास्तविक जन्मभूमि पर उनकी प्रतिमा स्थापित करने की अखिल भारत हिंदू महासभा की घोषणा के मद्देनजर 28 नवंबर को धारा 144 के तहत निषेधाज्ञा लागू कर दिया। महासभा का दावा है, भगवान श्री कृष्ण का जन्म स्थान मथुरा के प्रमुख मंदिरों के बगल में मौजूद मस्जिद के अंदर है। मथुरा के जिलाधिकारी नवनीत सिंह चहल ने कहा है कि किसी को भी मथुरा में माहौल खराब करने की इजाजत नहीं दी जाएगी। तो शामली जनपद में किसानों के बकाया भुगतान न होने को लेकर शुगर मिलों पर जिलाधिकारी के आदेश के बाद गन्ना समिति के सचिव द्वारा मुकदमे दर्ज कराने की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, जिसके चलते गन्ना समिति के सचिव ने शुगर मिल के अध्यक्षों पर मुकदमा दर्ज करा दिया है। मामले में जल्द ही बकाया भुगतान नहीं होने पर फिर से सख्त कानूनी कार्रवाई की बात कही जा रही है, जबकि किसान नेता इन सबको गोलमाल कर रहे हैं। उन्होंने कहा है कि सरकार चाहे तो 24 घंटे में भुगतान करा सकती है। शामली जनपद के तीनों सिक्योर मिलों पर आज तक गन्ना किसानों का दो सौ पचासी करोड़ रुपए बकाया है, जबकि उच्च अधिकारियों ने 30 नवंबर तक समस्त भुगतान कराने के आदेश दे दिए, जिसके चलते अब बकाया भुगतान नहीं हुआ और जिलाधिकारी के आदेश पर गन्ना समिति सचिव ने शुगर मिल के अध्यक्षों के खिलाफ नामजद तहरीर देकर कार्रवाई की। थाना भवन से वीरपाल सिंह, शामली से जी के शर्मा और उन शुगर मिल्स के राणा वीर प्रताप सिंह आदि अध्यक्षों के नाम मुकदमे में दर्ज हुए हैं। आपको बताते चले कि शुगर मिलों पर हुई इस कार्रवाई को लेकर किसान नेता सब गोलमाल बता रहे हैं। किसान नेताओं का कहना है कि सरकार चाहे तो बकाया भुगतान 24 घंटे में हो सकता है। किसान नेता अनिल मलिक का अनिल मलिक का आरोप है कि प्रदेश सरकार के गन्ना मंत्री सुरेश राणा के गृह कस्बे में भी थाना भवन शुगर मिल के ऊपर 145 करोड़ रुपए बकाया है। उन्होंने कहा, पहले सरकारों ने भी गन्ना शुगर मिल पर बकाये को लेकर मुकदमे दर्ज कराए थे। वहीं सरकार ने चौबीस घंटों में भी भुगतान कराया था, लेकिन ना तो अब योगी जी की सलाह की दिख रही है और ना ही शुगर मिल मालिकों पर बुलडोजर चलता दिख रहा है। उधर इस मामले में जिला गन्ना अधिकारी का कहना है कि शुगर मिल के द्वारा बकाया भुगतान में देरी करने को लेकर गन्ना समिति सचिव के द्वारा क्षेत्रीय थानों में शुगर मिल के अध्यक्षों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया जा रहा है। जनपद में करीब दो करोड़ रुपए अभी शुगर मिलों पर बकाया है। अगर जल्द ही शुगर मिल किसानों का बकाया भुगतान नहीं करते तो फिर उक्त मामले में कड़ी कार्रवाई की जाएगी। शिकारपुर कोतवाली क्षेत्र के मोहल्ला नई बस्ती शिवलोक कॉलोनी निवासी अजय शर्मा सोमवार को घर से बाइक लेकर निकले थे, लेकिन वापस नहीं लौटे। परिजनों ने एक दोस्त पर शादी की पार्टी देने के बहाने घर से बुलाकर बेटे का अपहरण करने का आरोप लगाया। आपको बताते चले, बुधवार को परिजन और ग्रामीण एसएसपी दफ्तर पहुँचे और हंगामा किया। नई बस्ती शिवलोक कॉलोनी निवासी प्रमोद शर्मा परिजनों व दर्जनों लोगों के साथ बुधवार को एसएसपी दफ्तर पहुँचे। यहाँ उन्होंने शिकारपुर पुलिस पर कार्रवाई न करने का आरोप लगाते हुए प्रदर्शन किया। उन्होंने एसएसपी को शिकायती पत्र देकर बताया कि अजय शर्मा को सोमवार दोपहर को एक साथी अपनी शादी की पार्टी देकर बहाने से बुला ले गया था। देर शाम तक वह नहीं लौटा। इसके बाद परिजनों की चिंता हुई, उन्होंने उसकी तलाश की, लेकिन कोई पता नहीं चला। परिजनों ने बताया कि एक होटल पर उनके पुत्र की बाइक खड़ी थी। बाइक को उनके पुत्र का दोस्त वहाँ खड़ी कर गया था। पीड़ित परिजनों ने बताया है कि होटल मालिक ने संतोषजनक कोई जवाब नहीं दिया। शिकारपुर कोतवाली में तहरीर दी गई, लेकिन दो दिन बाद भी पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की। परिजनों ने आशंका जताई है कि उनके पुत्र का अपहरण कर हत्या की गई है। वहीं अब एसएसपी ने शिकारपुर पुलिस को प्रकरण में रिपोर्ट दर्ज कराकर त्वरित कार्रवाई का निर्देश दिया। तो वहीं दूसरी तरफ बहराइच में गुरुवार को दर्जनों 108 और 102 एंबुलेंस कर्मियों द्वारा प्रदर्शन कर एक मांगों का ज्ञापन सिटी मजिस्ट्रेट बहराइच को सौंप दिया गया। उनका कहना है कि अभी हाल ही में 108, 102 एंबुलेंस कर्मियों द्वारा प्रदर्शन किया गया था, जिसमें तकरीबन 10,000 एंबुलेंस कर्मियों को बर्खास्त कर दिया गया था। उन्होंने ज्ञापन के माध्यम से मांग की है कि एंबुलेंस के संचालन में लगे पायलट पीएमटी को मिनिमम वेज न देकर कंपनी मात्र छह हजार पाँच सौ रुपये मासिक वेतन जो है वो दे रही है। मिनिमम वेज दिलाया जाए तथा समय समय पर घोषित महँगाई भत्ता का भुगतान कराया जाए और इसके साथ साथ मिनिमम वेज मिल जाने से कर्मचारियों को लगभग तेरह हजार मासिक वेतन अब मिलेगा। बारह घंटे लिए जा रहे हैं, कार के घंटों को आठ घंटे किया जाए या अतिरिक्त लिया जाए।
अतिरिक्त चार घंटे की मजदूरी डबल वेतन की दर से दिलाई जाए। आपको बताते चले कि चार घंटे अतिरिक्त लिए जा रहे कार्य के बदले पायलट को चौंतीस सौ रुपये, एमपी को तीन हजार नौ सौ दिया जाता है, जबकि धनराशि दोगुनी से अधिक बनती है। कंपनी के कार्यालय में कार्यरत लगभग 2000 कर्मियों को भी मिनिमम वेज दिया जा रहा है, उन्हें भी मिनिमम पर दिलाया जाए। प्रदेश में कंपनी द्वारा बस सन 2012 से संचालित किया जा रहा है। बोनस की व्यथा होते हुए भी आपको बता दें कभी भी बोनस का भुगतान नहीं किया गया। बोनस का भुगतान कराया जाए, ऐसा कर्मचारियों का कहना है। इसके साथ साथ आपको बताते चले, सेवा में बहाल कराया जाए इनकी मांग है। उन्होंने कहा है कि अगर सरकार हमारी मांगे नहीं मानती है तो एम्बुलेंस कर्मी आंदोलन के लिए बाध्य होंगे।
ये है सर जी 108 102 एलएस के हम लोग कर्मचारी हैं। मांग हमारी ये थी कि हम लोगों के ऊपर हमारी कंपनी जीबी के एम आर आई है, वो हम लोगों पे शोषण कर रही थी, हम लोगों की सैलरी नहीं दे रही थी समय पे और ग्रेजुटी नहीं दे रही थी और कभी भी किसी भी कर्मचारी को जब मन में आया वो निकाल के बाहर कर देती थी। और सैलरी बढ़ोतरी को लेके हमने जो है अपनी मांगे रखी थी। तो इस चीज़ के लिए जब हमने प्रदर्शन किया तो उसमें हम लोगों को जो है काफ़ी संख्या में करीब दस हज़ार कर्मचारियों को हम लोगों को सबको बर्खास्त कर दिया गया है और और अभी तक हमसे जो है शासन प्रशासन से वार्ता भी हो रही है, लेकिन अभी तक कोई भी ठोस जवाब हम लोगों को नहीं मिला है। और आज हम लोगों ने ये एक ज्ञापन दिया है मैडम को, इसलिए दिया है कि हम लोगों की बातें मानी जाए, अन्यथा हम लोग फिर से दोबारा से जो है कार बहिष्कार और धरना प्रदर्शन करने पर बाध्य होंगे।
तो वहीं दूसरी तरफ अलीगढ़ के छर्रा इलाके में स्थित निहाल सिंह इंटर कॉलेज में उस समय हड़कंप मच गया जब पता चला कॉलेज में तेंदुआ घुस आया। जब तक ये समझ आता कि तेंदुआ कहां पर है, इतने में उसने एक छात्र पर हमला कर दिया। क्लास में अंदर जा रहे छात्र पर तेंदुए ने उस समय हमला कर दिया जब वह डर कर क्लास से बाहर लौट रहा था। छात्र की पीठ पर तेंदुए के झपटते हुए निशान साफ स्थिति बयां कर रहे हैं। फिलहाल इलाके में सन्नाटा पसरा हुआ है। छात्र तेंदुए के हमले से मामूली रूप से घायल बताया जा रहा है। निहाल सिंह कॉलेज के प्रिंसिपल ने जानकारी देते हुए बताया कि आम दिनों की तरह ही आज भी कॉलेज जब सुबह खुला तो उसके बाद बच्चों का कॉलेज में आने का सिलसिला शुरू हो चुका था। जब बच्चे कॉलेज में आ रहे थे उसी समय एक तेंदुआ भी कॉलेज में आ गया। उसने एक बच्चे को भी घायल कर दिया। बच्चे को ज्यादा चोटें नहीं आई हैं। सरकारी अस्पताल में भेजकर उसका इलाज किया जा रहा है। उन्होंने बताया है कि कॉलेज के कमरा नंबर 10 में तेंदुआ मौजूद था। हम लोगों ने वन विभाग के अधिकारियों और स्थानीय पुलिस को भी इस बाबत सूचित कर दिया है। तेंदुए के हमले से घायल हुए छात्र लखीराज ने बताया है कि सुबह जब कॉलेज में गया तो मैंने जैसे ही क्लास में एंट्री ली उसी समय देखा कि सामने तेंदुआ बैठा था। मैं पलटकर जब भागा तो उसने पीछे से हमला कर दिया, जिसमें मेरे को चोट आई है और मैं घायल हो गया।
तो उत्तर प्रदेश में स्टूडेंट्स को स्मार्टफोन और टैबलेट दिए जाने हैं। स्टूडेंट्स को टैबलेट और स्मार्टफोन बांटने के लिए पूरी व्यवस्था फ्री है। इसके लिए रजिस्ट्रेशन को डीजी सकृति पोर्टल बनाया जा रहा है। आपको बताते चलें, इसी पोर्टल के माध्यम से स्टूडेंट्स को टैबलेट, स्मार्टफोन और कंटेंट का डिस्ट्रीब्यूशन किया जाएगा। स्टूडेंट्स को इस पोर्टल के अलावा कहीं भी रजिस्टर करने की जरूरत नहीं है। रजिस्ट्रेशन से लेकर डिलीवरी तक का पूरा सिस्टम फ्री है। रजिस्ट्रेशन के बाद स्टूडेंट्स को स्मार्टफोन और टैबलेट की पूरी जानकारी उनके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर मिलती रहेगी। सरकार मेडिकल, टेक्निकल, नर्सिंग और स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम के लिए एनरोल करने वाले स्टूडेंट्स को दिए जाएंगे और डीजी सकृति पोर्टल अभी लॉन्च नहीं किया गया है। इसके लिए टेंडर जारी कर दिया गया है या टेंडर डीएम पोर्टल के माध्यम से जारी किया गया है। आपको बताते चले, जिन कंपनियों के टैबलेट दिए जाने उनमें विस्टल, सैमसंग और एसर शामिल है। वहीं स्मार्टफोन के लिए लावा सैमसंग ने टेंडर दाखिल कर दिया है। फ्री स्मार्टफोन और टैबलेट के लिए 27 लाख स्टूडेंट्स का डेटा अपलोड कर दिया गया है पहले फेज में। आपको बताते चलें, लगभग ढाई लाख टैबलेट और पाँच लाख स्मार्टफोन दिए जाने हैं। स्टूडेंट्स का डेटा कॉलेजों की ओर से यूनिवर्सिटी को दिया जाना है और यूनिवर्सिटी के माध्यम से ही स्टूडेंट्स के डेटा फीडिंग हो रही है। यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि राज्य में युवा लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के साथ ऑनलाइन क्लास का फायदा उठा सकेंगे। इसके लिए सरकार लैपटॉप और टैबलेट की व्यवस्था कर रही है। यूपी में हायर एजुकेशन में करीब 50 लाख स्टूडेंट्स हैं। सरकार के मुताबिक उत्तर प्रदेश देश का पहला राज्य है जो इतने बड़े पैमाने पर युवाओं को करीब एक करोड़ टैबलेट और स्मार्टफोन बांटने वाला है।